रुको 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 रुको। ये क्या कर रहे हो?
रूह अफ़ज़ा।
सर ये RoohAfza पी रहे हैं।
रूह अफ़ज़ा पी रहे हो। तुम्हें पता है इसके अंदर ये आ, क्या होता है? ये अच्छा होता है क्या?
ठंड गर्मियों में पीते हैं सर ठंडक देता है ना।
ठंडक देता है। ठंडक के साथ कुछ और भी देता है तुम्हें पता भी है कुछ?
सर
नहीं हमें नहीं पता बस पीते हैं।
हाँ तुम बताओ।
सर ये हेल्थ के लिए बहुत अच्छा होता है बताया है।
बहुत अच्छा है। तुम्हें ये पता है इसके अंदर क्या होता है?
ये तो नहीं पता सर बट इतना पता है कि ये हेल्थ के लिए बहुत अच्छा होता है।
वो तो दिख रही है तुम्हारी हेल्थ। <laughs> चलो मैं बताता हूँ दोस्तों, मैं बताने जा रहा हूँ इसके अंदर है क्या और कितना फ्रीक्वेंट पीना चाहिए। और असली चीज सुन के ना भाई साहब तुम्हारा दिमाग खराब हो जाएगा कि इसके अंदर क्या है। अभी मैं दिखाता हूँ इसके अंदर होता क्या है। बस बने रहो मेरे साथ, कहीं मत जाइएगा। हाय, गुड मॉर्निंग, सत श्री अकाल, आदाब, नमस्कार, वणक्कम है, जय हिंद, राम राम भाइयों, कैसे हो? मैं हूं आपका अपना डॉक्टर, DR NAVNEET KALRA। <laughs> आज कुछ सच बताने जा रहा हूं, जैसे कि मैंने आपको दिखाया अभी कि रूह अफ़ज़ा जो ठंडक देता है, है ना, गर्मियों में मुझे लगता नहीं कि बचपन में हमारी एज के ग्रुप के लोगों में से कोई भी ऐसा शख्स होगा जिसने रूह अफ़ज़ा ना पिया हो। शरबत रूह अफ़ज़ा, है ना, एक स्टेटस दिया हुआ था, एक ब्रांड बन चुका है, इतना बड़ा ब्रांड। और आ, लेकिन आज मैं आपको कुछ सच दिखाने जा रहा हूँ कि आखिर इस रूह अफ़ज़ा में ऐसा है क्या कि आपको पीना चाहिए। हम्म, क्या आपको पीना चाहिए? पीना चाहिए तो कितना पीना चाहिए भाई? सच सुन के ना आपके होश उड़ जाएंगे, ये तो कंफर्म है। तो दिखाने जा रहा हूँ, बने रहिए, कहीं मत जाइएगा, बस जाना कहीं नहीं है। यूं आया और यूं गया। दोस्तों मेरे हाथ में है ये रूह अफ़ज़ा की बॉटल और ये आई है कितने की, करीब डेढ़ सौ रुपये के आसपास की आई है, साढ़े सात सौ एम एल है इसमें, साढ़े सात सौ एम एल। मैं जो भी चीज़ आपको आज पढ़ के बताने जा रहा हूँ कि इसमें क्या क्या है वो सब इसी पे लिखा हुआ है, मैंने कहीं और से नहीं लिया। मैंने इंटरनेट पे सर्च करने की कोशिश करी तो मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा था, कहीं कुछ लिखा हुआ है, कहीं कुछ लिखा है। तो मैंने कहा यार डेढ़ सौ रुपये की आहुति दे दी जाए, एक बलिदान कर दिया जाए, और उतना तो डेढ़ सौ रुपये <laughs> वीडियो से ही आ जाएंगे। तो मैंने कहा डेढ़ सौ रुपये की रूह अफ़ज़ा की बोतल मंगा लेते हैं, सच्चाई पता कर लेते हैं। हाँ, हाथ कंगन को आरसी क्या, पढ़े लिखे को फारसी क्या, है ना। हाँ, आज फारसी में ही बताने जा रहा हूँ। चलिए शुरू करते हैं। साढ़े सात सौ एम एल की बोतल है ये, ठीक है। और इसका इतिहास तो बहुत पुरानी है, मतलब ये तो मेरे ख्याल से कम से कम इसको आज सत्तर अस्सी साल से ऊपर हो गए होंगे जब से बन रहा है। हमदर्द दवा खाना इंडिया में, और जो ये बनाता है नई दिल्ली में, है ना। तो ये दूध में डाल के पीते थे हम लोग, पानी में शरबत, गर्मियों के दिनों में कहते हैं ये ठंडक देता है। क्यों ऐसा बोलते हैं कि ठंडक देता है? ये बताया जाता है जी इसमें बड़े सारा नेचुरल वो हैं, फ्लेवर्स हैं, फ्लावर हैं, पाइनएप्पल जूसेस हैं, ऑरेंज जूस है, बड़ी सारी ठंडक देने वाली चीज़ें हैं, तासीर ठंडी होती है। भाईजान लेकिन मैंने असलियत जब पढ़ी ना, तासीर तो छोड़ो, मेरा तो अंदर से तन बदन ही गर्म हो गया। आ, मैं एक बात बताऊंगा कि इसको किसको पीना चाहिए, किसको नहीं पीना चाहिए और कितना लेना चाहिए, बहुत ज़रूरी है। जब ये पूरा आप वीडियो देखोगे ना, आपकी आंखें खुली की खुली रह जाएंगी। आखिर ये है क्या बवाल, बता देता हूँ क्या बवाल है। इसमें 100 एम एल में 100 एम एल अगर आप लेते हो, देखो मैं जो आंकड़े बताने जा रहा हूँ ये 100 एम एल में है, लेकिन जब हम बनाते हैं तो एटलीस्ट एटलीस्ट मुझे लगता है कि 50 एम एल तो आप डालोगे डालोगे, 50 नहीं तो 35 एम एल तो आप डालोगे डालोगे। सर्विंग साइज 35 एम एल लिखा हुआ है, एक गिलास में डेढ़ से दो चम्मच तो डलते ही डलते हैं, ठीक है। तो 35 एम एल से लेकर 50 एम एल तक तो जाता ही जाता है अपने टेस्ट के हिसाब से। लेकिन मैं जो आंकड़े बताना चाह रहा हूँ 100 एम एल में, और ये साढ़े सात सौ एम एल की बोतल है, इसमें कितनी शुगर है आप सुन के हैरान हो जाओगे। और क्या क्या है ये भी बताता हूँ। 100 एम एल के अंदर 417 कैलोरीज होती हैं, 417 कैलोरीज 100 एम एल में, यानी अगर आप 50 एम एल लेते हो तो 200 कैलोरीज तो गई आपके अंदर। प्रोटीन कितनी है? सिर्फ 0.4 ग्राम परसेंट, ठीक है। और सोडियम नमक कितना है? 24.6, यानी 0.43 परसेंट। लेकिन सबसे ताज्जुब, सबसे, और कार्बोहाइड्रेट 103.9 ग्राम कार्बोहाइड्रेट। लेकिन सबसे जो चौंकाने वाली बात थी कि 100 एम एल के अंदर 100 ग्राम से ऊपर शुगर है दोस्त, 100 ग्राम से ऊपर शुगर है। टोटल शुगर बताया जा रहा है 101.6 और एडेड शुगर 101, मतलब सेम, तो सारी एडेड शुगर है। 100 एम एल में 100 ग्राम शुगर, मतलब ये साढ़े सात सौ एम एल है तो इसमें करीब पौना किलो शुगर है, पौना किलो। और आपको बहुत अच्छा लगता होगा क्योंकि टेस्ट लोगों के जहन पे चढ़ गया है। और इसके अंदर है क्या क्या ये भी आपको पढ़ के बता देता हूँ। खुद लिखते हैं ये, यहाँ पे खुद लिखा हुआ है इंग्रेडिएंट शुगर सिरप 87.8 परसेंट, मतलब 88 परसेंट तो शुगर सिरप है सिर्फ, जिसमें शुगर है, वाटर है, एसिडिटी रेगुलेटर है। तो 80 परसेंट शुगर सिरप है सिंपली। तो आप शुगर सिरप ले रहे हो भाई साहब, जिसमें सिर्फ स्वाद के लिए और आपके केवड़ा और ये गुलाब उसकी सुगंध आपको आती है। और भी बता देता हूँ क्या क्या है इसके अंदर। नेचुरल फ्लेवर जो है इसमें धनिया, खस, गुलाब, ये फलाना ढिमका का नेचुरल फ्लेवर है, चलो मान लिया। अब यहाँ पे ये आते हैं कि इसमें कुछ जूसेस भी हैं, ठीक है। पाइनएप्पल जूस कितना है? ढाई परसेंट, वाह। ऑरेंज जूस एक परसेंट, एक परसेंट है सिर्फ ऑरेंज जूस। पाइनएप्पल जूस सिर्फ ढाई परसेंट, टू पॉइंट सिक्स परसेंट। बाकी फ्लेवरिंग एजेंट है, केवड़ा है, गुलाब है, फलाना ढिमका। लेकिन कुल मिला के 88 परसेंट के आसपास सिर्फ शुगर सिरप है, सिर्फ शुगर सिरप। आप सिर्फ शुगर पी रहे हैं।
तो अब करें क्या इसका, पिए या ना पिए? देखो मैं आज आपको मैं तरीका बताऊंगा पीने का कि मैं कैसे पीता हूँ, लेकिन ये बोलूँगा कि शुगर के पेशेंट को तो बिल्कुल नहीं पीना चाहिए क्योंकि बहुत मीठा है, ठीक है, इसमें शुगर ही शुगर है। और हेल्थ के लिए मुझे तो कहीं से बेनिफिट लगा नहीं इसको पीने का कुछ भी, सच बताऊं तो मैं तो अवॉइड करता हूं। जब और मुझे पता नहीं क्या बात है, कई बार इसका जो टेस्ट है या मुझे तो वॉमिट कुछ नोजिया होता है इसको। कुछ लोगों में देखा गया कि इसको पीने के बाद लोगों को नोजिया फीलिंग भी होती है, कुछ लोगों को बहुत अच्छा टेस्ट लगता है, तो हर एक की अपनी अपनी वो है, टेस्ट बड्स हैं, जैसा भी उसको लगे। लेकिन क्योंकि शुगर कंटेंट इतना है तो ये हार्ट पेशेंट के लिए, शुगर के पेशेंट के लिए, मोटे लोगों के लिए बिल्कुल भी ठीक नहीं है। मोटापा बढ़ाएगा, शुगर बढ़ाएगा, कोलेस्ट्रॉल भी बढ़ा सकता है, क्योंकि इतना शुगर ही है ये। आ, कोई काम की चीज़ तो इसमें मुझे नज़र नहीं आई। प्रोटीन तो पॉइंट फोर ग्राम है, सोडियम नमक जरूर है। आप कहोगे मीठा है तो सर इसमें नमक कहाँ का है? सर नमक भी है, ठीक है, नमक शमक नमक शमक डाल देते हैं। लेकिन साढ़े सात सौ एम एल की ये बोतल है और इसमें साढ़े सात सौ मिलीग्राम सॉरी ग्राम पौना किलो शुगर है, और ये शुगर ही, सब कुछ शुगर ही शुगर है इसके अंदर, ऐसा लग रहा है मुझे। वो खुद ही लिख रहे हैं भाई अट्ठासी परसेंट शुगर सिरप है। अब मैं कैसे पीता हूँ? अगर मुझे कभी पीने का मन करेगा तो मैं कैसे पीऊँगा? मैं नींबू पानी लूँगा, उसमें मैं कुछ पुदीने के पत्ते डालूंगा, जिससे हैं मैं पानी लूँगा, ठंडा पानी, उसमें मैं थोड़ा सा नींबू डालूंगा, थोड़ा सा मैं पुदीना के पत्ते डालता हूँ, मैं जो बता रहा हूँ इसको मैं कितना डालता हूँ अगर मुझे डालना होगा। मैंने कई बार ये ट्राई करा है, लेकिन सच बताऊँ तो मुझे इसका टेस्ट मुझे पर्टिकुलरली मुझे बहुत अच्छा नहीं लगता है, क्योंकि बहुत मीठा मीठा लगता है। तो मैं सिर्फ नाम के लिए, आप यकीन मानेंगे, पाँच एम एल इसका एसेंस डालता हूँ। मैं इसको एज ए एसेंस डालता हूँ, ना कि शरबत। पाँच एम एल, सिर्फ पाँच एम एल उसमें डाल देता हूँ। थोड़ी सी उसमें मैं शक्कर डाल देता हूँ, वो वाली जो चीनी नहीं है ना, तो जिसको खांड बोलते हैं, तो थोड़ी सी खांड डालता हूँ मैं, आधा चम्मच, और एक आधा चम्मच मैं इसका ये डालता हूँ, और साथ में मैं डालता हूँ नमक, नींबू, मसाले, और बन जाती है मेरी एक खट्टी मीठी शिकंजी, बस नींबू डाल के। तो है ना, उसको वही वर्जिन मोहितो बोलो जो बोलो उसमें, लेकिन मोहितो में सोडा डालते हैं, स्प्राइट डालते हैं, वो सब नहीं डालनी चाहिए क्योंकि वो हेल्थ के लिए ठीक नहीं है। आप सिंपल पानी डालो, उसमें थोड़ा सा, यार एक बात बताऊँ, मेरी फेवरेट क्या है? मेरी फेवरेट जैन शिकंजवी है, जो मोदी वाली, मोदी नगर में मिलती है। हालांकि बहुत सारी कंट्रोवर्सी भी हैं इसके बारे में, बड़े सारे लोगों ने ये बताया जी यहाँ पे ये मोमडन एक वो है, मुसलमानों का वो प्रोडक्ट है, यहाँ पे हिंदू को रखा नहीं जाता उसमें, उनकी जो जहाँ पे ये बनता है, ये सब बेकार की बातें हैं, ये सब फालतू की चीज़ें हैं। तो किसी भी चीज़ को धर्म से नहीं जोड़ना चाहिए, मुझे ऐसा लगता है, है ना। अब पतंजलि की प्रोडक्ट मुसलमान यूज़ ना करे तो ये भी गलत है।
इसको हिंदू यूज़ ना करें ये भी गलत है। और हिंदू और मुस्लिम क्या, सारी दुनिया यूज़ करती आई है। लेकिन मेरा टॉपिक था हेल्थ से रिलेटेड, तो हेल्थ के लिए मुझे इसमें कोई बेनिफिट नज़र नहीं आया। ये सिर्फ एक शरबत है, मीठा शरबत, और मैं मीठे से दूर रहता हूँ। और आपको भी बोलूँगा जितना कम से कम यूज़ करें, महीने में एक आध बार पीने में कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन उतना आपको ये समझ में आ गया होगा इसमें शुगर के अलावा कुछ नहीं है। ठीक है, टेस्ट के लिए इन्होंने थोड़ा बहुत ये मैंने बताया पाइनएप्पल जूस डाला है, ऑरेंज जूस डाला है, केवड़ा है, धनिया, कस गुलाब, कसानी, शर, गाजोपन, पुदीना, संदल, सफाई, गाजर, मुनक्का, केवड़ा, कुल मिला के यूनानी ड्रिंक है ये। ये एक तरह की यूनानी ड्रिंक है, तो यूनान में जाके पी सकते हो। कुल मिला के मुझे कोई बहुत ज़्यादा बेनिफिट नज़र नहीं आया, मुझे इसके साइड इफेक्ट ज़्यादा नज़र आए हैं पीने के। तो मैं, ये मेरा पर्सनल ओपिनियन है, बाकी ये आप इसको पीजिएगा, लिमिट में लीजिएगा अगर लेना है तो, ठीक है। और हर रोज़ मत पिए, नहीं तो फिर शुगर, बीपी, कोलेस्ट्रॉल सब बढ़ जाएंगे तुम्हारे, क्योंकि शुगर है ना, और शुगर पॉइजन है। हम तो यही बोलते हैं ना कि शुगर पॉइजन है, तो इतनी शुगर आप ले रहे हो और आपको पता तक नहीं है कि हम जो चीज़ हम यूज़ कर रहे हैं उसके अंदर है क्या। तो थोड़ा यूज़ करें, कम यूज़ करें, टेस्ट के लिए यूज़ करें, दूध में डाल के लेना है तो दूध में डाल के ले सकते हैं, हर रोज़ मत पिए। मैं बार बार बोल रहा हूँ, हर रोज़ मत पिए, कभी महीने में एक दो बार हो गया हो गया, बस, that's all. Thank you very much. और इसको वापस वापस कर दूँ, डेढ़ सौ रुपये मिल जाएंगे, लेकिन ढक्कन खुल चुका है, स्टाफ को पिला देता हूँ, थोड़ा सा पी लूँ, पी लूँ, नाराज ना हो जाए हमदर्द वाले, पी लेता हूँ। चलिए, thank you, शुक्रिया, बाय। निन्नू सा पीऊँगा बस टेस्ट के लिए, शुक्रिया।